आइए अब देखते हैं कि महमूद गजनवी द्वारा भारत पर जो किए गए सत्रह आक्रमण हैं, उसमें से कुछ प्रमुख आक्रमणों को देख लेते हैं। देखिए, महमूद गजनवी के जो सत्रह आक्रमण हैं, इसकी चर्चा सर्वप्रथम किसने की? हेनरी इलियट महोदय ने कहा कि सन 1000 से लेकर 1027 के बीच महमूद गजनवी ने भारत पर कुल सत्रह आक्रमण किए। ठीक है? अब इन सत्रह आक्रमणों को पढ़ना उतना आवश्यक नहीं है, जो कुछ महत्वपूर्ण आक्रमण है उसकी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। देखिए, जो पहला आक्रमण महमूद गजनवी ने किया 1000 ईस्वी में किया, जो सीमावर्ती नगर थे, गजनी के आसपास जो भारत का इलाका था, हिंदू शाही राज्य के सीमावर्ती दुर्गों पर वहाँ उसने आक्रमण किया। जो दूसरा आक्रमण किया, वो 1001 ईस्वी में हिंदू शाही राज्य पर ही किया और हिंदू शाही शासक राजा जयपाल पराजित हुआ। अंत में उसने आत्महत्या कर ली। फिर आता है छठा आक्रमण। छठा आक्रमण 1008 ईस्वी में किया, जिसमें हिंदू शाही जो शासक राजा जयपाल थे, उनके उत्तराधिकारी आनंदपाल के विरुद्ध किया। इसमें आनंदपाल की पराजय हुई। फिर यहाँ से वो महमूद गजनवी गजनी लौट गया। फिर आता है सातवें आक्रमण में 1009 ईस्वी में। सातवां आक्रमण उसका करने का उद्देश्य ये था कि जब वो छठे आक्रमण में आनंदपाल को जीता था तो उसे ज़्यादा धन की प्राप्ति नहीं हुई थी। केवल कुछ हाथी उसे मिले थे, लेकिन उसे तो धन चाहिए था, धन को वो लूटना चाहता था। इसलिए उसने सातवां आक्रमण स्पेशली धन के लिए किया और कहाँ किया? कांगड़ा के नागरकोट किले पर किया। यहाँ से उसे अपार धन संपत्ति मिली। ठीक है? फिर जो महत्वपूर्ण आक्रमण है वो नवा आक्रमण है। वो एक हजार ग्यारह बारह ईस्वी में थानेश्वर पर किया और थानेश्वर के चक्र स्वामी मंदिर को लूटा। ठीक है? अब आ जाते हैं, अगला महत्वपूर्ण आक्रमण है बारहवां आक्रमण। बारहवां आक्रमण एक हजार अट्ठारह ईस्वी में किया कन्नौज पर। उस समय कन्नौज पे गुर्जर प्रतिहार शासक राज्यपाल का शासन था। इसी आक्रमण से महमूद गजनवी पहली बार गंगा घाटी में प्रवेश करता है। ठीक है? और इस आक्रमण के दौरान जानते हैं आप, वो कानपुर, सहारनपुर कानपुर, सहारनपुर, बुलंदशहर, आदि क्षेत्रों तक आक्रमण करता है। ठीक है, तो पहली बार गंगा घाटी में प्रवेश करता है, मथुरा और वृंदावन पर आक्रमण करता है। मथुरा को उस समय मंदिरों की नगरी कहा जाता था और कहा जाता है कि मथुरा के लगभग सभी मंदिर महमूद गजनवी ने नष्ट कर दिए और वहां के मंदिरों को खोद खोद के सोने चांदी जो माणिक्य थे सब उजाड़ ले गए वो। उसमें क्या था कि एक एक मंदिर में सोने की बड़ी बड़ी तीन तीन फुट मूर्तियां थी, सारी मूर्तियों को उखाड़ लिया, फर्श को खोद के पैसे निकाल लिए, जहां भी जो भी संपत्ति थी पूरी तरह से नष्ट भ्रष्ट कर दिया। क्योंकि जो गुर्जर प्रतिहार शासक राज्यपाल था उसने मथुरा की सुरक्षा के लिए कोई इंतजाम नहीं किया था, वो खुद भाग गया छोड़ के, तो वो स्वतंत्रता पूर्वक मथुरा को लूटा और एक एक मंदिर को ध्वस्त किया। ठीक है, यहां से उसे अपार धन संपत्ति मिली। फिर चौदहवां आक्रमण वो करता है चंदेल शासक विद्याधर पर। जब मथुरा पर आक्रमण करके धन संपत्ति लेके महमूद गजनवी लौट जाता है तो विद्याधर ने सोचा कि राज्यपाल ने ये बहुत गलत किया जो उसने महमूद गजनवी का सामना नहीं किया, तो इसने एक संघ बनाया और वो संघ के द्वारा उसने राज्यपाल को दंडित करने के लिए सोचा। फिर गुर्जर प्रतिहार शासक राज्यपाल को मार दिया गया। ठीक है, अब जब मार दिया गया तो उसी का बदला लेने के लिए महमूद गजनवी आया और उसने चंदेल शासक विद्याधर से युद्ध करने के लिए आया। विद्याधर पर अटैक किया। विद्याधर युद्ध के लिए प्रस्तुत तो हुआ, एक दिन युद्ध भी हुआ, हालांकि शुरुआत में सब अच्छा चला, लेकिन शाम होते होते विद्याधर की सेना का एक हिस्सा हार गया। रात में ही विद्याधर मैदान छोड़ के भाग गया। ठीक है, बाद में महमूद गजनवी ने उसके भी राज्य पर कब्जा कर लिया और बहुत बुरी तरह लूटा। ठीक है, जो पंद्रहवां आक्रमण होता है महमूद गजनवी का वो होता है दस सौ इक्कीस बाईस में, और इससे वह पंजाब पर जो है विजय प्राप्त करता है और पंजाब पर प्रत्यक्ष शासन स्थापित करता है। पहला ऐसा राज्य था जिसपे वो अपना प्रत्यक्ष शासन स्थापित करता है और यह प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष शासन स्थापित करने का जो उद्देश्य था वो था कि जो दूर स्थित प्रांत थे उनकी विजय के लिए एक सैनिक केंद्र के रूप में इसे स्थापित किया गया कि हम यहाँ से राशन पानी सेना की व्यवस्था करेंगे और यहाँ से दूर स्थित प्रांतों पर अटैक करेंगे और वापस यहाँ आएंगे। ठीक है, फिर उसके बाद जब यहाँ पे उसने सैनिक केंद्र स्थापित किया, प्रत्यक्ष शासन स्थापित किया, तो उसने पंजाब में जो प्रचलित शाही सिक्के थे उन सिक्कों को अपना लिया। पंजाब में प्रचलित शाही सिक्कों को अपना लिया और उन सिक्कों पर घुड़सवार और नंदी का चित्र बना हुआ था, ठीक है। ऐसे ही सिक्कों को उसने अपना लिया जो शाही रूप से वहां प्रचलित था पंजाब में, उनको अपनाया जिस पर घुड़सवार और नंदी का चित्र बना हुआ था। उसी के पीछे उसने लिखवा दिया अव्यक्तमेकम अवतार महमूद। संस्कृत में उसने लिखवाया अव्यक्तमेकम अवतार महमूद। इसीलिए कहा जाता है किस मुस्लिम शासक ने सबसे पहले संस्कृत वाक्य लिखे हुए सिक्के चलाए, तो यह mahmud gajanavi है, ठीक है। उसके बाद उसने सिक्कों पर संस्कृत में टकसाल का नाम भी लिखवाया, जैसे लिखा अयम टकम महमूद पूरे घटित, मतलब ये टकसाल का नाम है और संस्कृत में उसने लिखवाया। तो ये भी माना जा सकता है कि पहला मुस्लिम शासक जिसने संस्कृत में सिक्कों पर टकसाल का नाम लिखवाया, तो अयम टकम महमूद पूरे घटित टकसाल का नाम है और इसको भी mahmud gajanavi ने लिखवाया, ठीक है। उसके द्वारा सिक्के जो चलाए गए उसे दिल्ली वाला सिक्के कहा जाता है। कौन से सिक्के? अगर कोई प्रश्न पूछे आपसे कि दिल्ली वाला सिक्के किसने चलाए सर्वप्रथम, तो दिल्ली वाला सिक्के चलाए mahmud gajanavi ने, जिसका वजन था छप्पन ग्रेन। कितना? छप्पन ग्रेन के दिल्ली वाला सिक्के mahmud gajanavi ने चलाए। अब इसका जो सबसे महत्वपूर्ण आक्रमण था वह सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण था, जो दस सौ पच्चीस छब्बीस ईस्वी में इसने किया। यह इसका सोलहवां आक्रमण था, ठीक है, सोलहवां आक्रमण। सोमनाथ मंदिर अपने धन और वैभव के लिए दुनिया में मशहूर था और उसी धन वैभव की लालसा में mahmud gajanavi इस मंदिर की मंदिर पे आक्रमण किया। और जब उसने उस मंदिर पर आक्रमण किया तो जो वहां का शासक भीमदेव था वह अपने राज्य को छोड़कर भाग गया और mahmud gajanavi ने सोमनाथ मंदिर पर बहुत विध्वंसक प्रकार से लूटपाट किया, मंदिर को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया और मंदिर के शिवलिंग को भी ले जाके गजनी में एक मस्जिद की सीढ़ियों पे चिनवा दिया। अब सोचिए, सब कहते हैं, अभी आप लेखकों के बारे में जानेंगे, लेखक कहते हैं कि वो ऐसा नहीं था कि उसने उसने सिर्फ धर्म की लालसा में आक्रमण किया था। अगर कोई व्यक्ति सिर्फ धर्म की लालसा में, धन की लालसा में आक्रमण किया था, अगर कोई व्यक्ति सिर्फ धन की लालसा में आक्रमण करेगा तो उसे मंदिर को नष्ट करने की क्या जरूरत थी? तुम धन लेते और चले जाते।
लेकिन नहीं, उसने क्या किया, उसका मुख्य उद्देश्य इस्लाम का प्रसार भी करना था, इसलिए उसने सोमनाथ मंदिर को बुरी तरह से लूटा, वहां के शिवलिंग को उठाकर ले गया और कहा जाता है वो गजनी में एक मस्जिद की सीढ़ियों पर उसने चुनवा दिया। कितनी मतलब समझिए कि कितनी गंदी बात है ये, कितनी बुरी बात है किसी भी धर्म के साथ ऐसा व्यवहार करना, कितना क्रूरतापूर्वक व्यवहार है, ठीक है। उसके बाद जब वह सोमनाथ पर आक्रमण करके ढेर सारा सोना चांदी लाद के अपने घोड़ों पे वो जाने लगा, देखिए इनका महमूद गजनवी की एक वो, एक उसका एक तरीका था कि जब वो आक्रमण करने आता था तो मानसून के पहले वो जो है यहाँ से धन वन लेके वापस गजनी चला जाता था। तो यहाँ भी जब सोमनाथ पर उसने आक्रमण किया तो सोमनाथ पे, सोमनाथ से ढेर सारा धन वैभव लेके वो गजनी वापस जाने लगा। एक पथ प्रदर्शक ने जो भारतीय था उसने थार रेगिस्तान में उसको थोड़ा सा रास्ता भटकाने का प्रयास किया, लेकिन वह अपने उद्देश्य में सफल नहीं हो पाया। बाद में जब वह सीमावर्ती क्षेत्रों पे गया तो वहां पे जाटों और खोखरों ने उसको बहुत क्षति पहुंचाई, बहुत विद्रोह मतलब उस पे अटैक किया, उस लूटपाट की, बहुत क्षति पहुंचाई। लेकिन गजनी का क्या था, उसके पास तो सोने चांदी लदे हुए घोड़े थे, ऊंट थे, तो वो इस युद्ध में उलझना नहीं चाहता था। वो किसी तरह चाहता था कि वो संपूर्ण संपत्ति को लेकर सुरक्षित गजनी पहुंच जाए, ठीक है। तो उसने उस समय किसी तरह अपना बचाव किया और बचाव करते हुए वो गजनी चला गया। जब गजनी से वो वापस लौटा, फिर उसने स्पेशली एक आक्रमण किया दस सौ सत्ताईस ईस्वी में, जो उन्हीं जाटों और खोखरों को दंड देने के लिए किया जो भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पे रहते थे और जो उसके रास्ते को बाधित किए थे जब वो लौट रहा था। हालांकि मैं आपको बताऊं कि ये जाटों और खोखरों ने आगे जो है गोरी को भी बहुत परेशान किया था, ठीक है, इन्होंने गोरी को भी बहुत परेशान किया था। तो जब वो यहाँ आया तो उसने जाटों और खोखरों पे कार्रवाई की, आक्रमण किया, ठीक है। इस प्रकार जो है ये सत्रह आक्रमण महमूद गजनवी ने भारत पर किए। इन आक्रमणों का जो अस्थायी परिणाम हुआ, अस्थायी परिणाम हुआ वो हुआ कि पंजाब, सिंध और मुल्तान ये तीन को गजनी साम्राज्य में मिला लिया गया। ये ध्यान रखिएगा, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है कि जो सत्रह आक्रमण हुए उसके अस्थायी परिणाम के रूप में, या आपसे ये पूछा जा सकता है कि महमूद गजनवी ने किन किन राज्यों को गजनी साम्राज्य में मिलाया, तो वो राज्य थे पंजाब, सिंध और मुल्तान। इन तीनों राज्यों को गजनी साम्राज्य में मिला लिया गया, ठीक है। तो आपने देखा, अब देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसमें कि किस मुस्लिम शासक ने संस्कृत लिखे सिक्कों को चलाया था, संस्कृत वाक्य लिखे? तो महमूद गजनवी था, उसके सिक्कों पर घुड़सवार और नंदी की भी आकृति थी, ठीक है। और संस्कृत में टकसाल का नाम लिखवाने वाला पहला मुस्लिम शासक, ये भी अयम टकम महमूद पूरे घटित, यह भी महमूद गजनवी ने लिखवाया था। और दिल्ली वाला सिक्के किसने चलाया, जिसका वजन था छप्पन ग्रेन, ये सिक्के चलाने वाला कौन था? महमूद गजनवी। सोमनाथ पर महमूद गजनवी का आक्रमण कब हुआ? दस सौ पच्चीस छब्बीस में, ये उसका सोलहवां आक्रमण था, ठीक है। और जो सोमनाथ पर आक्रमण के समय जो शासक था वहां का, गुजरात का, वो कौन था? वो भीमदेव था, ठीक है। इसकी राजधानी अनहिलवाड़ थी, ठीक है, काठियावाड़ का शासक था। तो इस प्रकार भारत पे महमूद गजनवी के सत्रह आक्रमण की, जो महत्वपूर्ण आक्रमण थे, उसकी चर्चा हमने की। अब आइए देखते हैं महमूद गजनवी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। देखिए, महमूद गजनवी एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति था, साहसी सैनिक और सफल सेनापति था, ठीक है। उसकी सेना में अरब, तुर्क, अफगान और हिंदू सारे सैनिक थे। भारत के आंतरिक हिस्सों में आक्रमण करने वाला महमूद गजनवी पहला इस्लामी शासक था, तुर्क शासक था पहला, ठीक है। इसने भारत के आंतरिक हिस्सों में आक्रमण किया और लूटपाट की, ठीक है। महमूद गजनवी अपने दरबार में कई विद्वानों, कवियों को संरक्षण भी दिया था, वह वास्तुकारों को भी संरक्षण देता था। तो उसके दरबार में कुछ महत्वपूर्ण कवि इतिहासकार थे, जैसे अलबरूनी, उतबी, बैहाकी, फारस का कवि उजारी और फिरदौसी। ये चार तो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एक अलबरूनी, दूसरा उतबी, तीसरा बैहाकी और चौथा फिरदौसी। हमारी परीक्षा में इन चारों से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये चारों किसके दरबार में थे? ये महमूद गजनवी के दरबार में थे, ठीक है। देखिए, उतबी जो था वो राजकीय इतिहासकार था, उसने गजनी वंश का, गजनी वंश के शासकों से संबंधित इतिहास लिखा था। उसकी दो रचनाएं हैं, एक है किताबुल यामिनी और दूसरी तारीख यामिनी, ठीक है। ये जो दोनों किताब दो, दोनों रचनाएं हैं, एक किताबुल यामिनी और दूसरी तारीख यामिनी, यह महमूद गजनवी के जीवन व कार्यों का विस्तृत वर्णन है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ये बहुत पूछा जाता है, किताबुल यामिनी और तारीख यामिनी। जैसा कि हमने शुरू में बताया कि गजनी वंश का एक नाम ये भी है, यामिनी वंश, ठीक है। तो अब याद रहेगा यामिनी वंश। तो उतबी जो है उतबी की ये दो रचनाएं हैं, ध्यान रखिएगा। दूसरा जो महत्वपूर्ण कवि था वो था फिरदौसी। फिरदौसी महमूद के दरबार का प्रसिद्ध कवि था। इसकी जो सबसे महत्वपूर्ण रचना है जो अक्सर परीक्षाओं में पूछी जाती है वो है शाहनामा। अक्सर परीक्षाओं में ये पूछा जाता है कि फिरदौसी किस शासक के दरबार में था या शाहनामा की रचना किसने की, तो वो रचना की फिरदौसी ने, ठीक है। यह mahmud gajanavi के दरबार में रहता था। इसे पूर्व के होमर की उपाधि मिली थी, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है कि फिरदौसी ने शाहनामा के माध्यम से ही या शाहनामा के द्वारा फारसी भाषा की नींव रखी थी। सबसे पहले इन्होंने फारसी भाषा की नींव रखी और शाहनामा से इसका श्री गणेश किया। इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि फारसी भाषा की नींव रखी और शाहनामा से इसका श्री गणेश किया। किसने? फिरदौसी ने, ठीक है। यह कभी भारत नहीं आया, लेकिन भारत के बारे में बहुत विस्तृत वर्णन किया है, ठीक है ना। आगे चलते हैं अलबरूनी। अलबरूनी का नाम आपने सुना होगा, मल्टी टैलेंटेड आदमी, खगोल विज्ञान, भूगोल, तर्कशास्त्र, औषधि विज्ञान, गणित, दर्शन, धर्म और धर्मशास्त्र, इस सब का जानकार था अलबरूनी, ठीक है ना। इसका जन्म 973 ईस्वी में खीवा में हुआ था। बहुत पूछा जाता है कि अलबरूनी का जन्म कहाँ हुआ था, तो ये खीवा में हुआ था और खीवा प्राचीन ख्वारिज्म को कहते हैं, ठीक है। खीवा में इसका जन्म हुआ था और 1017 में जब गजनवी ने ख्वारिज्म पर आक्रमण किया था तब इसे प्राप्त किया था। तो अगर ये पूछा जाए कि अलबरूनी को गजनवी ने कब प्राप्त किया, तो 1017 ईस्वी में जब ख्वारिज्म पर आक्रमण किया तब गजनवी ने अलबरूनी को प्राप्त किया था, ठीक है। और यह 1018-19 में गजनवी के साथ भारत आ गया। माने अलबरूनी भारत कब आया? 1018-19 में गजनवी के साथ अलबरूनी भारत आ गया था। इसकी सबसे महत्वपूर्ण रचना है किताबुल हिंद। क्या है? किताबुल हिंद इसकी रचना है जो अरबी में लिखी गई है, फिर इसका फारसी में अनुवाद हुआ, अंग्रेजी में एडवर्ड सी सचाऊ महोदय ने किया, Alberuni India and account of the religion के नाम से, ठीक है। एडवर्ड सी सचाऊ ने अंग्रेजी में अनुवाद किया और रजनीकांत शर्मा महोदय ने इसका हिंदी में अनुवाद किया, ठीक। पुराणों का अध्ययन करने वाला अलबरूनी प्रथम मुसलमान था। देखिए ये प्रश्न सीधा सीधा पूछा जाता है, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? अलबरूनी था। अलबरूनी ने कई भारतीय संस्कृत के ग्रंथों को पढ़ा था।
वायु पुराण, विष्णु पुराण आदि का अध्ययन किया, भगवत गीता का अध्ययन किया। वह हमेशा जो है इनसे लेकर के चीजें अपने लेखनों में उद्धृत करता रहता है। तो पुराणों का अध्ययन करने वाला पहला मुसलमान अलबरूनी था, ठीक है। देखिए जो अगला आता है सबसे महत्वपूर्ण, वह है बैहाकी। यह महमूद का शाही इतिहासकार है, शाही लेखक है। यह गजनवी शासकों का दस सौ उनसठ ईस्वी तक का विस्तृत इतिहास दस खंडों में लिखता है, ठीक है। इसके दो रचनाएं महत्वपूर्ण है, एक तारीख सुबुक्तगीन और दूसरा ताजुल फुतूह, ठीक है। सुबुक्तगीन में उसने सुबुक्तगीन जो mahmud gajanavi के पिता थे उनसे संबंधित बातों का उल्लेख किया है और ताजुल फुतूह में mahmud gajanavi के इतिहास का वर्णन किया है, ठीक है ना। लेन पूल महोदय ने इसे पूर्वी पेप्स की उपाधि दी है। क्या? पूर्वी पेप्स की उपाधि किसने दी है? लेन पूल महोदय ने, ठीक है। तो ये जो महत्वपूर्ण लेखक थे, वैसे तुसी, उंसुरी और असजदी इस नाम के भी कवि, कई कवि जो है और लेखक इसके दरबार में रहा करते थे, लेकिन हमारी परीक्षा की दृष्टि से सिर्फ ये चार पांच ही बहुत महत्वपूर्ण है। एक है अलबरूनी, दूसरा उतबी, तीसरा बैहाकी, चौथा फिरदौसी, ठीक है। तो इन चारों को आपने देख लिया, इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिए या बाद में इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह mahmud gajanavi का भारत पर आक्रमण होता है और उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य आक्रमण के पश्चात वो हमने आपको बताए। अब देखिए mahmud gajanavi एक साहसी सैनिक था और सफल सेनापति था, ये तो आप जानते हैं। उसने भारत के मंदिरों को निर्दयतापूर्वक लूटा और यहाँ का सारा धन ले जाके वो गजनी में इकट्ठा किया और गजनी को उसने सजाया संवारा यहाँ के पैसे से ही। कहा जाता है कि वो सारे सोने को इकट्ठा करके उसी कमरे में सोया करता था और वो उसी को देख देख के कभी उसे नींद नहीं आती थी, इतना खुश रहता था। और उसी उसमें सोने के पागलपन में 1030 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो जाती है। मतलब जो जितना सोना उसने इकट्ठा किया उसका उपभोग भी नहीं कर पाया, वो खाली देख के सोने के बीच में ही वो सोता था, उसे देख के ही वो जीता था, प्रसन्न रहता था, ठीक है। इस प्रकार महमूद एक निर्माता के रूप में भी उसने कलाकारों और वास्तुकारों को संरक्षण दिया और अपनी राजधानी गजनी को भारत के धन से सजाने का बहुत प्रयास किया। गजनी में उसने भव्य इमारतों का निर्माण किया, ठीक है, और साथ ही विश्वविद्यालय, विश्वविद्यालय बनवाए, पुस्तकालय बनवाए, अजायब घर का निर्माण किया, ठीक है, और नवार नदी पर बाढ़े सुल्तान बांध का भी निर्माण किया, ठीक। इस प्रकार भारत से लिए गए धन, भारत से लूटे गए धन को गजनी में जाके उसने खर्च किया और गजनी को सजाया, संवारा, वहाँ महलों का निर्माण कराया और विश्वविद्यालय का निर्माण कराया, ठीक है। देखिए, गजनवी की मृत्यु के बाद कमजोर शासकों का काल आता है और गजनी के बगल में ही एक छोटी सी जगह थी जिसे कहते हैं गोर। गोर में ईरान से, पूर्वी ईरान से आए हुए, पूर्वी ईरान से आए हुए कुछ शासकों का राज्य था जिन्हें संसबनी कहा जाता था। उसी संसबनी शासकों में से एक शासक हुआ गयासुद्दीन, जिसने ग्यारह सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में गजनी वंश का अंत कर दिया। क्या किया? ग्यारह सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में गजनी वंश का अंत कर दिया, इसको पूर्ण रूप से विजित कर लिया और यह जीत करके अपने भाई शिहाबुद्दीन को सौंप दिया। ठीक है, आप मुस्लिम इतिहास का इतिहास में ऐसा अभी तक नहीं देखे होंगे। इसने जो है गजनी को जीत करके अपने छोटे भाई शिहाबुद्दीन को दे दिया और यही शिहाबुद्दीन आगे चलकर मुइजुद्दीन मोहम्मद गोरी का खिताब धारण करके भारत पर आक्रमण करता है। तो अब हमारा अगला जो टॉपिक होगा वो गोरी पर, गोरी द्वारा या गोरी का भारत पर आक्रमण, गोरी का भारत पर आक्रमण। ठीक है, तो अब हम गोरी का भारत पर आक्रमण पढ़ेंगे अपने अगले टॉपिक में। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।